Special tips for NEET preparation. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे डाइट चार्ट पे। छात्र तैयारी करने में विशेष ध्यान देते हैं, लेकिन खाने पीने पे ध्यान नहीं देते। अब आप लोग डाइट चार्ट का ज्यादातर खिलाड़ियों के बारे में सुने होंगे। अगर आप मूवी देखते होंगे तो आप देखे होंगे कि जो खिलाड़ी तैयारी करता है उसका डाइट चार्ट होता है, लेकिन जो विद्यार्थी नीट और आईआईटी का तैयारी करता है वैसे छात्रों के पास कोई भी डाइट चार्ट नहीं होता। अगर होता भी है तो बहुत रेयर के पास। अब बात उठती है कि जो तैयारी करते हैं, पढ़ाई करते हैं, वैसे लोगों को डाइट चार्ट की क्या आवश्यकता है? तो आप एक उदाहरण के तौर पे समझ सकते हैं कि अगर बैटरी लो हो जाता है तो कोई भी बल्ब क्या उतना लाइट दे पाता है अगर उसे जलाया जाता है? नहीं। उसी तरह से अगर हम 12 घंटा 13 घंटा पढ़ रहे हैं तो क्या हमारे मस्तिष्क को उतना एनर्जी मिल पा रहा है कि वो सारे पढ़े हुए सब्जेक्ट को स्टोर कर सके? आपका जवाब होगा नहीं। यानी अगर आप ज्यादा मेहनत करते हैं, ज्यादा चाहते हैं कि जो भी पढ़े सब याद हो जाए, तो इसके लिए जरूरी है कि आपका मस्तिष्क भी उसी तरह से काम करे, आपका शरीर भी साथ दे। अगर आप अच्छी तरह से खाना अगर नहीं खाते हैं तो थोड़ा देर पढ़ने के बाद आपको आलस्य लगेगा, नींद आना शुरू हो जाएगा और पढ़ने में मन भी नहीं लगेगा, क्योंकि आपके शरीर में एनर्जी ही नहीं है, आपका कोई भी अंग ढंग से काम नहीं कर रहा है, लेकिन बाई फोर्सली आप पढ़े जा रहे हैं। तो ऐसे छात्र को ध्यान देना होगा, नहीं तो आप बीमार पड़ जाइएगा और आप सही समय पर तैयारी पूरा नहीं कर सकेंगे। तो डाइट चार्ट जरूरी है कि अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप संतुलित आहार लें, आपके शरीर के लिए क्या आवश्यकता है वह सभी खाएं, कभी भी भूखे ना रहें और समय समय पर भोजन जरूर करें, पौष्टिक भोजन करें, जिससे आपका दिमाग को एनर्जी मिले और आप जो भी पढ़ें वह याद हो सके। तो डाइट चार्ट पे हम और वीडियो बनाएंगे जो डिटेल्स में बताएंगे कि आपके डाइट चार्ट में क्या क्या होना चाहिए, जिससे आपको पढ़ने जो भी पढ़ते हैं वो याद हो जाए और आसानी से वो रिवीजन करते समय या एग्जामिनेशन देते समय आपको सब चीज याद आ जाए। तो इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे सूर्योदय के 2 घंटा पहले उठना जरूरी क्यों है, जो तैयारी कर रहे हैं या स्वस्थ रहना चाहते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.